हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे जिसका नाम है vancy and ashu vlogs और मेरा नाम है वंदना। तो आज है थर्टी नवंबर की मॉर्निंग से वीडियो आ, मैं स्टार्ट कर रही हूँ। मेरा जो घर का क्लीनिंग है ना वो सब कुछ हो गया है, ब्रेकफास्ट भी हो गया है और हिमांशु चले गए हैं अपने काम पे। और यहाँ पे मैं डाइनिंग टेबल को ना थोड़ा सा क्लीन कर रही हूँ। हो ही जाता है ना, थोड़ा सा मैसी रहता है ये रात भर, तो सुबह मैं साफ़ कर देती हूँ। और आपने जो येलो कलर की जो फूल देखे ना, ये रियल फ्लावर है। यहाँ पे ना एक फूल का डाल था ना ऊपर टूट के गिर गया था, तो मेरे हस्बैंड लेकर आए थे, तो मैंने उसको ना ग्लास में लगा दिया है, जो कि ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। उस उसको देख के ना मन भी खुश हो जा रहा था। और फिर मैं आप यहाँ पे आ गई हूँ लंच बनाने के लिए। तो ये लंच जो दाल बना रही हूँ, मसूर की दाल बना रही हूँ, जो साबुत मसूर की दाल होती है ना वो, तो उसको मैंने परसों रात में मतलब कि बारह तारीख को मैंने रात में भिगो दिया था दाल को। तो फिर वही दाल मैं बना रही हूँ। दाल को भिगो के बनाओ ना, दाल का जो न्यूट्रिशन वैल्यू है ना वो बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मैंने दाल चढ़ा दिया है और अब मैं बनाऊंगी साग। तो मैंने अभी क्या किया ना, अपना जो स्वेटर पहना था वो निकाल दिया है, क्योंकि अभी दो तीन दिन से बहुत तेज़ धूप हो रही है इस टाइम पे ना, तो काफ़ी तेज़ धूप हो जाती है। तो काम करो ना तो वैसे भी ना मतलब गर्मी सा फील हो रहा था मुझे, तो मैंने निकाल दिया स्वेटर। और यहाँ पे बस बना रही हूँ साग। तो साग मेरे आपने देखा ही होगा, मैंने पहले से ही चॉप करके रखा हुआ था। तो आज मुझे इतनी खुशी हुई ना कि चलो साग को ना धोना और काटना नहीं है, इस तरह से स्टोर करके रखा हुआ था। उस टाइम तो स्टोर करो तब लगता है हाँ काम है, लेकिन ना बाद में ना काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। जैसे मुझे आज इतनी खुशी हुई कि मैं क्या बताऊँ, क्योंकि साग को धोने काटने में ना बहुत टाइम लगता है। तो मैंने आधा साग अभी बनाऊंगी, काफ़ी साग था ना, आधा मैंने अभी भी फ्रिज में रखा हुआ है, उसको मैं बाद में बनाऊंगी। और साग ना बिल्कुल का फ्रेश का फ्रेश ही है फ्रिज में, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है। और यहाँ पे मैंने लहसुन और मिर्च ले लिया। वही जो मिर्च जो मेरे घर पे मैंने तोड़ी हुई थी ना काफ़ी काफ़ी दिन पहले, मेरे ख्याल से दस पंद्रह दिन हो गया है। तो अभी मिर्च भी ना वैसी की फ्रेश की फ्रेश ही है, फ्रिज में रखा हुआ था, तो मैंने वही सिलबट्टे पे ना कूट लिया है। इसीलिए मैंने सिलबट्टा रखा हुआ है ना, कभी कभी मेरे काम आ जाता है, एक्चुअली बहुत ज़्यादा काम आ जाता है, क्योंकि इतना सा मिर्च और लहसुन मैं मिक्सी में कहाँ कर करती, और वो होता भी नहीं मिक्सी में, इसीलिए सिलबट्टे पे ही कर लिया। और फिर यहाँ पे तेल में हींग डाल के वो जो मैंने कूटा था लहसुन और मिर्च वो मैंने डाल दिया है। उसके बाद बहुत थोड़ा सा नमक डालूंगी, क्योंकि साग ना देखने में तो ज़्यादा लगता है, ऐसा लगता है कि बहुत है कढ़ाई भर के, लेकिन जब वो बनेगा ना तो एकदम पेंदी में पहुंच जाएगा। और जब बनेगा ना तो एक से डेढ़ कटोरी से ज़्यादा बिल्कुल नहीं निकलेगा, बहुत ही कम साग हो जाता है। तो स्टार्टिंग में लगता है कि बहुत है, तो हम लोग नमक भी उसी हिसाब से होता है, नमक भी उसी हिसाब से डालते हैं, लेकिन साग हमेशा इसे गल के बहुत कम हो जाता है।
तो साग उधर <clears throat> बन रहा है, इधर मैं जा रही हूँ रायता बनाने के लिए। तो ये दही आपने देखा होगा, मैंने दो तीन दिन पहले जो दही जमाई थी ना, ये ऐसे ही रखा हुआ था। तो अभी बस मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके जो बूंदी का है ना वो रायता बनाऊँगी, क्योंकि साग के साथ ना रायता ना बहुत अच्छा लगता है, फिर दही रायता। और मुझे ना दही रायता ये सब चीज़ें पसंद भी है, दूध मुझे उतना पसंद नहीं है बट रायता मुझे पसंद है। तो थोड़ा सा मैंने इसमें चाट मसाला डाल दूँगी, थोड़ा सा नमक और बिल्कुल चुटकी भर मैंने उसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। तो ये देखिए हमारा जो रायता है, अभी मैं इसको रख दूँगी सेट होने के लिए, फिर यह अच्छे से सेट हो जाएगा। और जो साग है बिल्कुल बन के तैयार है, मैं थोड़ा इसको घोट देती हूँ करछी से ही। और बहुत ही ज़्यादा ना स्वादिष्ट साग बना था, मैंने बहुत अच्छे से ना कढ़ाई में भून लिया था। और ये जो कपड़े थे ना मैंने अभी सुबह फैलाए थे और देखिए कपड़े भी सूख गए। मैं बोल रही थी ना आजकल बहुत तेज़ धूप हो रहा है, मतलब ना बर्दाश्त नहीं हो रही, इतना तेज़ यहाँ यूपी में लखनऊ में हो रहा है, बाकी जगह का तो मुझे पता नहीं है बट हमारे यहाँ बहुत तेज़ धूप हो रही है। अभी कपड़े मैंने फैलाए थे सूख गए, बस दो तीन कपड़े थे जो कि नहीं सूखे थे क्योंकि उसके ना ओ कपड़े ना एक दूसरे के ऊपर आ गए थे वो। और ये है शाम का टाइम, उसी ते, तेरह तारीख के शाम का टाइम है। तो मैं आ गई हूँ डिनर बनाने के लिए। तो आज मैं ना वॉक पे नहीं, दो दिन से मैं वॉक पे नहीं जा रही हूँ क्योंकि ना मुझे टिटनेस का इंजेक्शन लगा हुआ है, तो मुझे थोड़ा सा ना पेन हो रहा था, तो इसलिए मैं नहीं गई, दो दिन रेस्ट पे हूँ मैं। तो यहाँ पे ना आज मैं दही वाले आलू की सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ। हमारी यूपी का ना ये काफ़ी फेमस सब्ज़ी है। तो उसके लिए मैं मैंने कुकर में आलू रख दिया उबलने के लिए। छोटे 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 कई आलू थे तो मैंने सब आलू उबाल दिए हैं। इसमें दही पड़ता है जो कि सब्ज़ी ना बहुत ज़्यादा स्वाद लगती है खाने में। तो मैंने ना काफ़ी टाइम से क्या मतलब बहुत मुझे लगता है मेरे शायद दो साल हो गए मैंने ये सब्ज़ी नहीं बनाई थी। तो मैंने सोचा कि चलो आज यही सब्ज़ी थोड़ा अलग सा बनाते हैं। रोज़ मैं हरी सब्ज़ी साग वाग ही खा रही थी, तो आज इस ये सब्ज़ी मैं बनाऊंगी और रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मैं। और इधर मैंने आटा भी गूँथ के सेट होने के लिए रख दिया है। जब तक मैं अपना सब्ज़ी वगैरह तड़का लगाऊंगी तब तक ये आटा ना बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। तो वही होता है कि आटा हमेशा पहले से गूँथ के रख लो ना, उसको पूरा आराम से सेट होने का टाइम मिल जाता है। और यहाँ पे मैं फ्रिज से थोड़ा बहुत सामान वामान निकाल रही हूँ, जैसे दही वगैरह ना। तो मैं क्या करूँगी ना, दही को मैं थोड़ा सा पानी डाल के ना उसको पतला कर लूँगी, जैसे मट्ठा बनाते हैं ना तो वैसे बना लूँगी, ताकि उसमें गांठें जो लम्स वगैरह है ना वो ना रहे। तो उसको पतला सा जैसे मट्ठा होता है बिल्कुल वैसे बना लूँगी। तो मिक्सी में बस दो बार घुमा दूँगी, ये हो जाएगा। और अभी मिक्स मैंने घुमा दिया है। और इधर जो आलू है ना, बस आलू भी पकने ही वाला है। और अभी दो तीन सीटी और मैं उसमें लगा रही हूँ। और पता है मेरे पास ना गार्लिक और जिंजर का पेस्ट वो भी मैंने तैयार नहीं किया है, वो भी मेरा एक काम अभी अधूरा है, वो भी मुझे रखना है वो पेस्ट तैयार करके। पेस्ट तैयार रहता है ना तो फिर फटाफट अपना जो सब्ज़ी बनाओ ना तो कर लहसुन छीलना नहीं पड़ता या फिर पीसना नहीं पड़ता। तो मेरे पास लहसुन तो छिला हुआ रखा था, लेकिन मैंने पेस्ट नहीं बनाया हुआ है। पेस्ट भी मैं सोच रही जल्दी से बस बनाई के, बना के रख ही लूँ, क्योंकि फिर अभी थोड़ा सा आसानी हो जाती है ना, पेस्ट भी बना रखा रहता है तो। और फिर से मेरा जो सिलबट्टा है जिंदाबाद, मैंने इसी पे फिर से पीस रही है। मेरा बड़ा काम का सिलबट्टा है। इसको अच्छा इसको भी ना काफ़ी साल हो गए मैंने इसको भी, मेरे साथ ही है, काफ़ी टाइम पहले मैंने इसको लिया था। और यहाँ पे आलू भी बस वो बन गया है, मतलब उबल गए आलू। अब मैंने इसको स्टेनर में डाल अच्छा ये जो स्टेनर है ना, मेरे पास दो स्टेनर है, तो मुझे इतना ज़्यादा आसानी रहती है अपने किचन के कामों में ना। ये मल्टीपर्पज़ यूज़ होते हैं। कभी आप इसमें राइस भी छान लो, सब्जी भी छान के रख दो, बहुत सारे आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो मैंने वहाँ पे आलू छील लिया है और आलू को ना मैं चाकू से नहीं काटूंगी, हाथ, इसमें ना हाथ से जो फोड़ा हुआ आलू हाथ से करके डालो ना तो वो ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो मैंने उधर कढ़ाई में तेल भी डाल दिया है। आज मैंने पहले से ही जो मेरी एल्युमिनियम की कढ़ाई है पहले से वही लिया है, आयरन की कढ़ाई नहीं ली है, क्योंकि मुझे अब पता चल गया है कि खट्टेपन से ना आयरन का रिएक्शन हो जाता है तो काला पड़ जाता है। तो यहाँ पे मैंने जीरा डाल दिया है और मैंने डाल दिया है प्याज तेल में, और पहले हींग भी डाल दिया था मैंने। तो इसको प्याज को ना बिल्कुल मैं गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लूँगी। इधर जो जो लहसुन का पेस्ट तैयार किया था ना, उसमें मैंने सारे बेसिक जो मसाले हैं ना वो सब मैंने डाल दिया है। और उसके बाद मैं कड़ी का पत्ता लेकर आई थी अपने ही पेड़ से, मेरे पास है ना कड़ी का पत्ते का पेड़, तो बस वो भी मैंने डाल दिया है। अच्छा, मुझे ना कड़ी का जो पत्ता है ना वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, उसका टेस्ट ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। मेरा बस चले तो मैं सब में ही कड़ी का पत्ता डाल दूँ, मुझे इस हद तक पसंद है। फिर जब प्याज ना अच्छे से भुन गया, फिर उसके बाद मैंने डाल दिया है उसमें मसाले, और मैं थोड़ा सा उसमें डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से ना थोड़ा सा ना कलर अच्छा आ जाता है सब्जी में, देखने में ना सब्जी अच्छी लगती है। और मसाले को अच्छे से भूनने के बाद फिर मैंने उसमें आलू था ना, आलू डाल के फिर आलू को भी एक मिनट तक ही बस मैंने भूना है और थोड़ा सा ना आलू को मैश कर दिया है ताकि ना ग्रेवी थोड़ी सी थिक बन जाए। और फिर मैं उसमें थोड़ा सा पहले नॉर्मल पानी डाल के ना आलू को मिक्स कर लूँगी। उसके बाद जो मैंने वो दही वाला मट्ठा बनाया था ना पानी डाल के, फिर मैं वो ऐड कर दूँगी इसमें। तो कम से कम ये एक या डेढ़ गिलास के लगभग था दही वाला, तो मैंने उसमें देखिए ऐड कर दिया है। अब हम इसको जब तक चलाएंगे जब तक ये इसमें उबाल ना आने लग जाए। अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है, नमक मैं उबाल आने के ना बाद ही डालूँगी। अब देखिए मुझे इसमें उबाल आ चुका है, अब मैं इसमें नमक ऐड कर सकती हूँ। तो इसमें मैंने ऐड नमक ऐड कर, थोड़ा सा ज़्यादा नमक डालना पड़ता है इसमें, क्योंकि दही थोड़ा खट्टापन आता है ना तो नमक थोड़ा सा कम हो जाता है। तो उधर जो सब्ज़ी थी ना उधर बन चुकी है और इधर मैं बना लेती हूँ गर्मा गर्म रोटियाँ। तो ना बहुत ही ज़्यादा ये जो सब्ज़ी है ना बहुत, आप पराठे के साथ खाओ, राइस के साथ खाओ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी खाओ ना, बहुत ही ज़्यादा जो टेस्टी लगती है ना। आप एक रोटी खाते हो ना तो गारंटी है इसके साथ आप तीन रो, दो रोटी एक्स्ट्रा खा लोगे, मतलब तीन रोटी खा लोगे। ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और यूपी में ना पहले मुझे भी नहीं पता था, अब मतलब मेरे मायके साइड तो कभी नहीं बना था, जब मैं इधर आई ना अपनी शादी के बाद तब मुझे पता चला कि ऐसा भी बनता है सब्जी। और फिर ये नेक्स्ट मॉर्निंग यानी कि फोर्टीन दिसंबर की मॉर्निंग है, तो यहाँ पे ना मैं गेहूँ फैलाऊंगी। आपने देखा हो कल के ब्लॉग मैंने गेहूँ तो निकाल दिया था बोरी से, लेकिन ना मैंने उसको कल नहीं फैलाया था क्योंकि धूप तो ऑलमोस्ट जा चुकी थी, इस वजह से मैंने यहाँ पे बस झाड़ू लगा दिया है। झाड़ू लगानी वैसे तो मैं धोती हूँ, लेकिन आज मैं धो नहीं रही हूँ क्योंकि धोऊंगी तो फिर सूखने में, फ़र्श को सूखने में टाइम लग जाएगा, फिर से वही धूप चली जाएगी, तो इस वजह से बस मैंने झाड़ू लगा दिया। वैसे कल ही मैंने धोया था, साफ़ ही है। तो मैंने फिर उसमें एक कर्टन बचा हुआ था, ये कर्टन एक्चुअली ना फटा हुआ है तो इसीलिए मैं इसको इधर बिछाने के काम कर, करती हूँ। एक ये धुली हुई चादर है तो मैंने इसको भी बिछा दिया है। तो ना अब जो गेहूँ है ना मैं इसी पे जो है वो डालूँगी। अच्छा क्या होता है ना, गर्मी हो या ठंड हो, बारिश हो, कोई भी है, हमको, हम housewife को ना काम तो उतना ही रहता है, चाहे घर किचन का काम हो, चाहे घर का काम हो, या फिर राशन पानी का जो काम होता है, काम तो हमको उतना ही करना पड़ता है, चाहे कितनी भी कड़ाके की ठंड हो चाहे ना हो, गर्मी हो चाहे ना हो, तो फिर काम हमें तो उतना ही रहता है। और ये जो गेहूँ है ना, मैं अभी इसको पहले ज़्यादा इस बार मैंने सुखा रही हूँ क्योंकि क्या है ना, फिर अभी धूप का कुछ पता नहीं है कि अभी तक तो तेज़ धूप निकल रही है, लेकिन आगे का मौसम का क्या भरोसा कि कब धूप निकले कब ना निकले। तो मैंने उधर तो गेहूँ डाल दिए फैलाने के लिए, और इधर मैं अब आ जाती हूँ घर की क्लीनिंग करने के लिए। तो बस अभी जो बेड वेड ना सब ऐसे ही पड़ा हुआ है, तो मैं इसको समेट लेती हूँ। और यहाँ का तो ये डेली का ही काम हो गया है कि सो फिर उसके बाद ना यहाँ के जो गद्दे हैं उनको फिर झाड़ के फिर मैं खड़े कर देती हूँ। दिन भर ये इसी तरह से खड़े करके ही रख रखे रहती हूँ। फिर जब सोने का टाइम होता है रात में ना, फिर से मैं इसको बिछा लेती हूँ। अब मैं लगा लेती हूँ झाड़ू। और ये कपड़े देख सकते हो आप, ये जो कल कल के जो उठाए थे कपड़े थे ना, मैंने फोल्ड नहीं किया हुआ अभी, आज मैं इसको भी तह लगा दूँगी। तो मैंने ना आ, वैसे ही रखा हुआ है। अच्छा ये रूम ना पर्दे, जो पर्दा लगाया है ना मैंने, उसकी वजह से ना मुझे इस कमरे में जाने से बहुत अच्छा सा लग रहा है, क्योंकि ना वो जब गत्ते वत्ते बोरी वोरी थी ना, वो दिख नहीं रहा है, तो अच्छा सा लग रहा है। और फिर अब मैं लगा लेती हूँ झाड़ू। उधर मैंने ना गैस पे दूध भी रख दिया है गर्म करने के लिए, और हमने एक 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 बार जो चाय है ना, चाय भी पी ली है। और जो मेरे हस्बैंड हैं वो हैं बाथरूम में नहा रहे हैं, वो अपना जब तक तो वो नहा के आएंगे तब तक यहाँ पे मैं झाड़ू पोछा जो है घर का लगा दूँगी। तो यही होता है जब भी वो सुबह जब नहाने जाते हैं ना, तो मेरा यही काम रहता है, मैं फटाफट जो घर की क्लीनिंग वगैरह है ना, अब वो सब मैं कर देती हूँ, ताकि ना जब पूजा करने से पहले जो घर है ना वो बिल्कुल साफ़ हो जाए। और साथ ही साथ ये जो मैंने डाइनिंग टेबल है ना, इसको भी मैंने साफ़ कर दिया है। और आपने जो कल फूल देखे थे ना, जो मैंने ग्लास में रखा हुआ था, तो मैंने उसे आज हटा दिया है, क्योंकि तीन दिन से रखा हुआ था ना, तो थोड़ा सा वो ख़राब सा होने लग गया था, तो मैंने उसको हटा दिया था।
फिर से देखूँगी कोई दूसरा फूल अगर मुझे कहीं से मिल गया तो फिर से ला के लगा दूँगी। मुझे ना बहुत अच्छा, मुझे शौक़ तो बहुत है, लेकिन अब मैं क्या क्या ही बोलूँ आप लोगों से, शौक़ तो बहुत लगता है कि ये अपने घर में लेके आऊँ, वो सजा दूँ। घर सजाना मुझे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन वही है कि अभी देखते हैं जब अपना घर होगा तो फिर सजाएंगे। और फिर बस मैं यहाँ पे लगा देती हूँ पोछा। घर में पता अगर ठंड में ना अगर बैठे रहो ना रजाई में तो लगता है कि कितनी ठंड है, कितना आलस आता है। लेकिन एक बार जब रजाई से हम निकल जाओ ना, बिस्तर से निकल जाओ, फिर सब आलस ना फुर हो जाती है, फिर तो बहुत एक्टिवनेस आ जाती है। फिर लगता है हाँ ये भी काम कर दो, वो भी काम कर दो। और अभी देखो मैंने स्वेटर भी नहीं पहना, मुझे ना गर्मी भी नहीं लग रही है, ठंड सॉरी ठंड भी नहीं लग रही है, एक्चुअली मुझे गर्मी लग रही थी इसलिए मैंने स्वेटर भी निकाल दिया था। और जब काम करो ना तो पता ही नहीं चलता है कि ठंड है कि गर्मी है। तो दोस्तों इसी के साथ ना इस ब्लॉग को मैं एंड करती हूँ। I hope आपको ये मेरा ब्लॉग पसंद आया है।